Hello everyone, ReshmasTastyFood में आप सबका स्वागत है। Melody Toffee से आज हम बनाने वाले हैं SummerSpecial एक Dessert. तो ये क्या है और इसकी टेस्ट कैसी है आपको वीडियो के एंड में पता चल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। यहाँ पर मैंने लिया है नॉन स्टिक पैन और ये है 200 ml इतना दूध। तो ये 200 ml इतना दूध में से ही मैं थोड़ा सा निकालने वाली हूँ। गैस की फ्लेम को मैंने लो करके रख दिया है। अब इसमें से एक टेबलस्पून इतना दूध मैं उसी बाउल में लेने वाली हूँ और इस दूध में हम डालने वाले हैं Cornflour. तो ये वन फोर टी एस पी इतना Cornflour मैंने दूध में मिक्स किया है और उसी दूध में मैंने एक टेबलस्पून इतनी Milk powder भी डाली है। चम्मच से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना हो। मिक्स होने के बाद ये जो नॉनस्टिक पैन है इसी में मैंने ये बैटर डाल दिया है। अब लो गैस की फ्लेम पर इसे हिलाते हिलाते ही हमें इस दूध को गर्म करना है और गर्म होने के बाद इसमें हमें डालनी है मेलोडी की टॉफ़ी। तो यहाँ पर मैंने पाँच मेलोडी की टॉफ़ी यूज़ की है। पहले मैंने चार डाली है और एक मैंने लास्ट में डाली है। जैसे जैसे मेलोडी की टॉफ़ी मेल्ट होती जाएगी दूध में, दूध को एक ब्राउन सा कलर आ जाएगा। यहाँ पर हमें एक्स्ट्रा कलर की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, टॉफ़ी से एक अच्छा सा कलर आ जाता है। ये 200 ml दूध के लिए मैंने पाँच टॉफ़ियाँ यूज़ की है। अगर आप सेवन यूज़ करते हो तो यहाँ पर आपको चीनी मिक्स करने की ज़रूरत नहीं होती। तो यहाँ पर इस 200 ml दूध में मैंने डाली है डेढ़ टी एस पी इतनी चीनी, वन टीस्पून और फिर से हाफ टी स्पून, और एक लास्ट में मैंने टॉफ़ी डाली है मेलोडी की कट करके। तो अगर आप पाँच की जगह सात चॉकलेट लेते हैं तो आप चीनी को स्किप भी कर सकते हैं। अब ये बैटर परफेक्ट हो गया है, थोड़ा सा पतला है। ठंडा होने के बाद ये थोड़ा और गाढ़ा हो जाता है। तो गैस बंद करके हम इसे पूरा ठंडा करेंगे। अगर आप 200 ml की जगह 300 ml दूध लेते हैं तो यहाँ पर आप Milk powder को भी स्किप कर सकते हो। तो ये कुल्फ़ी के मोल्ड में मैंने ठंडा होने के बाद बैटर को डाल दिया है। अब इसके ऊपर हम लगाएँगे एल्यूमिनियम फॉइल और इसमें डालेंगे हम डंडी। तो इसे अच्छे से रैप करने के बाद हमें इसे फ्रीज़र में रखना है तीन से साढ़े तीन घंटे के लिए और फ्रीज़र का स्पीड हमें हाई कर देना है ताकि हमारी कुल्फ़ी जल्दी से जम जाए। तो ये मेलोडी की कुल्फ़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो एक्सक्लूसिव MelodyKulfi आप ज़रूर ट्राई। इसमें जो मेलोडी हम डालते हैं इसकी पूरी टेस्ट ये पूरी कुल्फ़ी में आ जाती है। हाथ से गर्म करके हम कुल्फ़ी को अनमोल्ड करेंगे। तो 200 ml दूध में मेरी दो कुल्फियाँ बनके रेडी हुई है। तो आप भी इसी तरह मेलोडी की या फिर आप इसके जगह पार्ले या फिर इक्लर्स की भी कुल्फ़ी बना सकते हो। कुल्फ़ी में बहुत ही अलग और टेस्टी फ्लेवर है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए।